पेहत विवित, चतिल और चुनोति पून हैं और यहां के आदिवासियों का पूरा जीवन जल, जंगल और जमी पर आधारित होता है वन्यवासि प्रक्रती के करीब रहकर अपना जीवन यापन करते हैं और इसे ही शहरों और नगरों में उपलब्ध आधुनिक अफसरों से वन्चित रह जाते हैं लेकिन अब उनके जीवन में चिराग परियोचना नए अफसर, आशाय और सुनहरा भविश्य लेकर आ रही है 36 गर राज्जी के 36 गड़िया मुख्यमंत्री माननिय श्री भुपेश बगहर जो स्वयम एक किसान परिवार से आते हैं और 36 गड़िया मिट्टी में रचेवसे हैं, वे किसानों और आदिवासियों के हितैशी के रूप में अपनी पहचान रखते हैं उनके तीन वर्षों के अथक प्रयासों से 6 वर्षिय अभिनव परियोचना का शुब आरम होने जा रहा है जिसका नाम है छत्यसकर इंक्लूसिव रूरल और एक्सेलरेटेड एग्रिकल्चर ग्रोथ चिराग इस परियोचना में बेहत महत्वपून हित धारुकों का समावेश है यह परियोचना, वर्ल्ड बैंक और सैयुक्त राश्ट्रिस संग की क्रिशे विकास हेतु स्थापित संस्था आईफेट द्वारा वित्पोशित है 36 गर शासन भी परियोचना की 30 प्रतीशत राशी अपने राजकिय पोश से उपलब्द करा रहा है परियोचना में विश्व बैंग द्वारा 730 करोर, आईफेट द्वारा 486 करोर और 36 गर शासन द्वारा 518 करोर रुपयों का निवेश किया जा रहा है 25 आदिवासी बहुल ब्लोकों में लागू होने वाली चिराख परियोजना में आदिवासी इलाकों के स्थानिय युवाओं को आत्म निर्भर, स्वाव लंबी, ग्रामिर उद्दमी के रूप में तयार करने हेतू मच्य पालन, पशु पालन, उद्ध्यानिकी, वनांचल शेत्र के विशेश प्रजातियों के उत्पादन, शेत्रिय जलवायू पर आधारित पोश्टिक खाद्य पदार्तों के उत्पादन, सेल्स और मार्केटिंग का प्रशिक्षन, अत्यादुनिक क्रिशी तक्नीकों की शिक्षा पौशल विकास कारिक्रमों के माध्यम से दी जाएगी इन युगाओं को स्टार्टप खोलने के लिए भी प्रशिक्षित और प्रोद्साहित किया जाएगा जल सम्रक्षन और जलवायू अनुकुल क्रिशी का प्रशिक्षन भी इस परियोजना का प्रमुख हिस्सा कर्यों प। चिराग परियोजना को स्ट्राइब की चौदा जिलों के आदि वासी बहुल ब्लोकों में लागु किया जाएगा। चिराख परियोजना से लखभग तीन लाग क्रिशक परिवारों के जीवन में नया सूर्य उदे होगा जो उनके आने वाले पीडियों का भी भविश्य सवारेगा परियोजना के माध्यम से 36 गर राज्जी ग्राम विकास आदिवासी किसानों और उनके परिवारों के हितों की नई इबारत लिखने जा रहा है वीडियो प्रदर्शन के बाद परपरा के अनुसार हब हमारे सम्मानिनी अतीथियों का स्वागन करने जा रहे हैं सबसे पहले मुख्य मन्त्रे चत्रजगान्जें शाशन माननी शेव भुपेश बहेल जी के स्वागन के लिए मैंने वेदन करूँगी प्रभारी मंत्री एवम वदाय कोटा आदर्नी शेव कवासी लखमा जी को और इसके पश्चार माननी मुख्य मंत्री महदेजी का स्वागत करेंगे मंत्री कृशी इवं जलसन साधन विभाग आदरनीशी रविंद्र चोबिची मागनी मुख्य मंत्री महदेजी के स्वागत के लिए नविदन है सांसत बस्तर आदरनीशी रविंद्र चोबिची अस्वागत के इस गड़ी में माननी श्री भूपिश बगेल जी मुख्य मंत्री श्रति गर्शासन के स्वागत के लिए हम आवंत्रित करते हैं डॉक्टर कमल परीट सी कृशी उतपादन आयोक्त इस गर्म में आवंत्रित हैं श्री जी आर चुरेंद्र कमिशनर संभाग बस्तर श्री सुन्दर राजपी पुलिस महानेरिक्षक बस्तर आदरनीय श्री रजत बंसल कलेक्टर बस्तर श्री जितेंद्र स्वीम मेंडा पुलिस अधिक्षक बस्तर माननी शुरी रविंद्र चौबे जी मंत्री कृशी इवंजल संसादन छत्रिज़गर शासन के स्वागत के लिए हम आमंत्रित करते हैं डॉक्टर ऐस भारती दासन विशीज सचीव इसक्रम में आमंत्रित हैं श्रीमती चंदन संजे त्रिपाठी चिराग चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर डॉक्टर ऐसे सेंगर कुलपती इंद्रा गाधी कृशी विश्विद्याले मानिनी श्री कवासी लखमाजी प्रभारी मंत्री बस्तर और विधाय कूंटा के स्वगत के लिए आमंत्रित हैं संचालक कृशी श्री यश्वंध कुमार जी संचालक उद्यानी की श्री माधिशवरन भी समसत बस्तर, माननी श्री दिपक बैद जी के स्वागत के लिए हम आमत्रित करते हैं मुख्यकारिय पालन अधिकारिव जिला बंचाय आधरनीय रीचा प्रकाश श्योधरी जी को पिसी क्रम में मत्रित हैं तुलिका प्रजापत्ती जी माननी विधायक अंतागर श्री अनुप नाग जी के स्वागत के लिए अतरिक जुलादीस बस्तर माननी विधायक भानुपरतापूर्श्री मनोज मंडावी जी के स्वागत के लिए अनुप विभागी अधिकारी राजश्रु श्री दिनेश नाग जी विधायक भिलाई माननी श्री देविंद्र यादर जी अनु विभागी अधिकारे राज़त स्वागत करेंगे माननी श्री संत कुमार संत निताम जी माननी विधायक केशकाल आग रहा है अनु विभागी अधिकारे राज़त से आप स्वागत करें माननी विधायक बहुदैका जी विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष और विधायक बिजापूर मानिय श्री विक्रम शहमंडावी जी और श्री प्रदीप सर्मा जी मानिय मुख्यमंत्री जी के सलहकार के स्वागत के लिए हम मामंत्रित करते हैं तो श्री रीचा प्रकाश शौधरी जी को मुख्यकार पालन अधिकारी जुला बंचॉयक बस्त रप महपावर जगदलपूर मानिया श्रीमती सफीरा सहो जी अनुप भागी अधिकारी राजित सो सवागत करेंगे सभापती नगरपालिक निगप जग्दलपूर मानेनिय श्री मती कविता साहो जी शहर अध्यक्ष कॉंग्रस कमिटी मानेनिय श्री राजियू शर्मा जी क्रेडा के सम्वानित अध्यक्ष मानेनिय श्री मिथलीश शुनकार जी ग्रामिड अध्यक्ष माननी श्री बलराम मौरजी और मंचा सीन सभी अतितियों के स्वागत के लिए हम अमत्रित करते हैं राजस्व अनुभागी अधिकारी श्री दिनेश नाकसर को और इस क्रम में गज माला से माननी मुख्य मंत्री महोदे का स्वागत करेंगे अध्यक्ष अस्तर जिला कंगर्स कमीटी शहर माननी श्री राजी शर्मा जी और अध्यक्ष बस्तर जिला कंगर्स कमीटी जी, राजी शर्मा जी अविनन्दन करेंगे गजमाला से माननी मुख्य मंत्रे महोदे का महापौर स्रीमती सफिरा साहो जी, सभपती माननीया स्रीमती कवीता साहो जी संसदी सचीव और विधायक जगदलपूर माननीया लिखाइक चत्रे कुट मानिय श्री राज्मन बेंजान जी मानिय स्री सुछल मौरिय जी प्राधी करण के अध्रेट्ष और विधायक बस्तर मानिय श्री लकेश्वर बगेल जी स्री मनुझ मंडावी जी अभिनेंदन करते हुए मानें ये मुख्यमंद्री बहुत है का और इसकी पश्याद हम नवेदन करेंगे क्रिशी उत्पादन आयुक्त आदर्नी डॉक्टर कमल प्रीट सिंग्जी से कि वे प्रतिवेदन प्रस्तुत करने का कश्ट करें चिराग परियोजना के आज शुबारम के अफसर पर मुख्य दिती श्री बुपेश बगेल जी मान्य मुख्यमंद्री चत्तिगण शासन अध्यक्षता मान्य कृशी मंद्री जी श्री रविंज चौबे जी और अति विशिष्ट अतिती श्री कवासी लखमा जी और साथी मान्य सांसत दिपक बैज जी मान्य हमारे सांसत गण एवं मान्य विधायक गण कृशी सलाकार सभी उपस्तित आज हमारे किसान भाई आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ इस परियोजना के बारे में तो जानकारी आपके समक्ष रखना चाहूँगा आदिवासी बहुल क्षेत्रों में परिवारों के आये के अफसरों को बढ़ाने के लिए और उनके लिए ख़द्र सुरक्षा की दृष्टी से पॉस्टिक बोजन की उबलतता में सुदार करने के दृष्टी गथ ये चिराग परियोजना चत्तीसगर इंक्लूजिव एग्रिकल्चरल रूरल एग्रिकल्चरल एट एक्सलरेटेड एग्रिकल्चर ग्रोथ चिराग के नाम से ये परियोजना की शुरुवात होने जा रही है इसमें परियोजना की कुल लागत 1735 करोड रूपया है और ये परियोजना चत्तिजगर शासन, विश बैंक और आईफैक इंटरनेशनल फंड फॉर एग्रिकल्चरल डेवलोप्मेंट इन तीनों जो संस्ताएं हैं शासन के सायोग के साथ में ये संचालित की जाएगी और इसका क्रियानवन समेकित ग्राम विकास जोजना के आधार पर किया जाएगा लोगों को इसमें जोड़ा जाएगा और नर्वा गुरुआ गुरुआ बाड़ी के उद्देश्यों के तैरत जो हमने गोठाने बनाई हैं उन गैठानों पर केंदृत गतिविदियां इसमे परियोजना इकाई और विकास खंड स्तरिया परियोजना इकाई भी स्तापीन की जाएगी ताकि समय बद तरीके से इस परियोजना का संचालन हो सके यह परियोजना छै वर्ष के लिए संचालित की जा रही है। दान का कटोरा कहला जाने वाले 36 गड़ की पहचान अब राश्ट्री अस्तर पर इमली, तिखूर और और कई फसलों और उत्पादों के साथ भी हो रही है जल्दी ही मिलिट मिशन के तहट चिराग परियुजना के माध्यम से रागी, खोदो, कुटकी के प्रसंसकरण केंद्र बस्तर में स्थापित होंगे एवं सुपोशन को ध्यान में रखते हुए ऐसे उत्पाद स्थानी अस्तर पर तयार किये जाएंगे और उपलब्द भी होंगे और वित्रित किये जाएंगे इससे बस्तर अंतर राश्ट्री अस्तर पर जाना जाएगा साथी मुर्गी पालन, बक्री पालन और अन्य गौठानों में किये जाने वाले कार भी इस योजना में लिये जाएंगे चाए और कफी का उत्पादन भी बस्तर शेतर में इस योजना के माध्यम से जोड़ा जाएगा चिराग परियोजना के तहट व्यक्तिगत अमें सामुदाइक बाड़ी को भी बढ़ावा दिया जाएगा जिससे लक्षित परिवारों को ताजी, समझी और फल पराप्त होंगे और स्कूलों के लिए मध्यान भोजन और आगनवाडी किंद्रों में पौश्टिक आहार स्थानी अस्तर भी उपलब दो पाएगा परियोजना अंतरगाद लगू एम सिमान कृष्कों को गठान नस्ताबित कस्टम हारिंग सेंटर के माध्यम से आवश्चक रिशी यंत्र एवं उप्रण उपलब कराए जाएगे जिससे उनकी पहुच लागत में कमी आएगी और आसानी से वो किसानों को उपलब दो पाएंगे पोविड नाइंटीन महामारी से परत्यक्ष रूप से जो परवाविक परिवार हैं उनको भी रोजगार के सरजन के अफसर इस योजना के माध्यम से मिलेंगे और उनकी आये में विर्द्धी होगी ये परियोजना आदिवासी क्षेत्र में समगर विकास और आदिवासियों को आजीव का उपलब कराने और उनके जीवन सतर को उपर उठाने में अध्यानत महत्मून रहेगी ऐसी मैं कामना करता हूं मानिनी मुख्यमंत्री महादेची से हमारा नवेदन है कि शहीद कुंटादूर क्रिशी महाविद्याले के द्वारा जारी क्रिशी आधारे टेक्निकल बुलेटिन बस्तर की प्रमुक दलहनी फसर इस पुस्तर का विमोचन अपने हाथों से करने का कश्ट करे विमोचन करवा रहे हैं डॉक्टर S.S. सेंगर कुलपती इंदीरा गांधी क्रिशी विश्विद्याले एभब डॉक्टर आरेस निल्ताम डीन क्रिशी विश्विद्याले विमोचन क्रिशी विश्विद्याले आपने सीम भुपेश बगेल को देखा जो एक दिन के बस्तर दोरे पे है इस समय वो जगदलपूर में थे और काफी सोगातों को उन्होंने सोगाते भी दियें काफी लोगों को लैब स्मार्ट लास की भी सोगाते दियें झाल झाल झाल